नमस्कार दोस्तों जैमातादी। दोस्तों अक्सर जब हम सभी परिषान होते हैं तो परिषानी के उपाई के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। बस किसी तरह से समस्या खतम हो जाएं और हमारा पिंड छोड़े, इस कामना में लगे रहते हैं, कुछ तो समस्या का हल खोजने के लिए गलत राह पर भी चल देते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो हर समस्या का समाधान धार्मिक तरीकों से खोजते हैं, जिसमें जोतिष शास्त्र महत्व पूर्ण हैं, वहीं कहीं बार ऐसा भी देखा जाता हैं कि व्यक्ति पैसी की समस्या से काफी परिशान रहता हैं, और पैसी कमानी के लिए भी काफी मेहनद करता हैं, लेकिन सफल नहीं हो पाता हैं, ऐसे में कहीं लोग गलत राषता भी अपना ले पैसे की तंगी का मतलब है आर्थिक परिशानी, पैसों की परिशानी का कारण होता है लोगों की आय का कम होना और उनका अपनी ही पैसे कुछ सही तरीके से इस्तुमाल नहीं करना, इन्ही कारणों की वज़से उनको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है यूं तो विज्यान में काफी तरक्की कर ली है और आज की पीडी आधुनिक जनेरेशन के नाम से भी जानी जाती है लेकिन फिर भी आश्ता से जुड़े हुए लोग आज भी पुराने रिवाजों का पालन करना जानते हैं लोग कहते हैं बाप बड़ा न भाईया सबसे बड़ा रुपईया कहीं लोगों को लगता है कि ये बात बिलकुल सही है वे कहते हैं कि आखिर पैसे से ही रोटी, कपड़ा और मकान खरीदा जाता है लेकिन आपको बता दें कि जोतिश चास्त्रों के अनुसार से राशी के जातिकों की किस्मत पलटने वाली है या यूं कहलें लोटरी लगने वाली है क्यूंकि इन पर धनकी देवी मा लक्ष्मी की असीम कृपा बन रही है और इनकी काफी दिनों से सोई किस्मत जागने वाली है जी हां बता दें कि आने वाली समय में जोतिश चास्त्रों के अनुसार यह काफी लाब मिलने वाला है और हर काम में सफलता मिलेगी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं उन भागिशाली राश्यों के बारे में जिन पर आने वाले समय में देवी मा लक्ष्मी की कृपा होने जा रही है जो बनने जा रहे हैं धन से माला माल लेकिन दोस्तों उसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करेगा दोस्तों को शेर कर दीजेगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाईएगा दोस्तों सबसे पहले भागेवान और खुश किस्मत राशी है मितुन राशी मितुन राशी के जातकों के लिए आने वाला समय काफी शानदार रहने वाला है भागे का आपको पूरा-पूरा साथ मिलेगा आपके व्यक्तिगत जीवन में और कारिशेत्र में पूरी तरह से अनुकूलता होगी मा लक्ष्मी की क्रिपा से धन धान्य में अपार व्रिधी होगी वरिष्टों से सहकारी हो तथा लाव मिलेगा धन से जुड़े मामलों में सफलता मिलेगी खर्च बढ़ेंगे लेकिन आमधनी भी बढ़ने के कारण आर्थिक वक्ष मजबूत होगा कारिशेत्र में विस्तार होगा नहीं जिन्नेदारियां मिल सकती है मान समान पद प्रतिष्टा में व्रिधी होगी रुके हुए महत पूर्ण काम पूर्ण कर पाएंगे प्रयासों के कारण प्यापार में विशेश सफलता मिलेगी आध्यात्मिक रूची बढ़ेगी यात्रा के योग बन रहे हैं तो कुल मिलाकर आने वाला समय आपके लिए बहुत ही शुब फलदाई रहने बाला है और दूसरी भारिशाली राशी है कन्या राशी कन्या राशी आपके लिए ये महिना शुब संकेत लेकर आया है कन्या राशी वालों के लिए आने वाला समय धन की वर्षा कराने वाला रहेगा धन धाने में अपार विधी होगी अने इस तोत्रों से धन का आगमन होगा धन से माला माल बनने के योग है, नए कार्यों का आरंब होगा, रुके हुए अटके हुए कार्य पूरन कर पाएंगे, सुख सुविधाओं में वृधी होगी, घर परिवार में खुश्णुमा माहोल रहेगा, परिवारिक जीवन, दामपत्य जीवन सुख में रहने वाला है, रिष्टो में मिठास आएगी, अब तक आ रही अर्चने दूर होकर कार्य निर्विग में पूर्ण तरीके से चंपन होंगे, संतान से समंधित शुब समाचार प्राप्त होंगे, वाहन और भवन सुख प्राप्त होगा, बहुतिक सुख सुविधाओं में बड़ोतरी हो सक आने वाली समय में आपको कही सुब समाचार मिलेंगे, अब अगली प्राप्त होगत है। मदद करेंगे, आप अपनी सभी संसादनों का पूरी शमता से उपयोग करने में सक्षन होंगे, आपके व्यापार शेत्र का विस्तार होगा, जिससे अधिकादिक धन की प्राप्ति होगी, स्वास्तिय में सुधार होगा, मांसिक शांती मिलेगी, घर परिवार में सुख में आतावरन रहेगा, पतनी और संतान का सयोग मिलेगा, बहुतिक सुखों का आनंद अनुभव करेंगे, आध्यात्निक सुख मिलेगा, घर परिवार में शुब कारे संपन होंगे, अविवाहित जातुकों के विवा के योग बन सकते हैं, ये महिना आपके लिए हर तरह से सफ चलता और खुशियां देने वाला साबित होगा, केवल महिने के अंत में मांसिक तथा शारिरिक स्वास्ते पर जादा ध्यान देने की आविश्यक्ता होगी, अन्यता ये महिना आपको अत्यंती शुब परिनाम देने वाला रहेगा, अब दोस्तों अगली भागेशाली मकर राशी के जातिकों को आने वाले समय में किस्मत बहुत तेज से चमकने वाली है, ये महिना मकर राशी वालों के आर्थिक मामलों में शुब फलदाई साबित होगा, मकर राशी वालों पर अभी शनी साड़े साथी चल रही है, लेकिन आपके लिए ये महिना सफलता भरा साबित होगा, आपके मान समान और आमदनी तोनों में रिदी होगी अकस्मात धनप्राती के योग हैं, इसी पुराने निवेश से भी धनलाग हो सकता है, कोई पुराना रिण आप उतार सकते हैं, कारिशेतर में पद प्रतिष्टा में विश्तार होगा, शेहर बजार या लोट्री जैसी चीजों से धनलाग हो सकता है वित्तिस अंस्ताओं से सहकारी मिलेगा, आर्थी त्रिष्टी से परिपोनता लाने के अनेक सुनरे मौके प्राप्त होंगे अनपेक्षित रूप से हर शेत्र में चफलता मिलेगी कार्य पूर्ती हेतु यात्रा के योग बनेंगे जिनसे धन प्राप्ती भी होगी समाज में मान समान बढ़ेगा अपनों से सहकारी मिलेगी तो निर्णे लेने में अपनों की राय जरूर ले कोई भी निर्णे दिना सोचे समझे, माले, साड़ी साती की समाप्ती में अभी देर है, पर धीरे धीरे शुब समय की और आपके कदम बढ़ने वाले हैं तो कुल मिलाकर ये महीना आपको बहुत कुछ देकर जाने वाला है अगली भागिशाली राशी है रिशब राशी, इस राशी वालों के लिए वहीना अत्यांत शुब साबित होगा, आप अपने प्रयासों से हर शेत्र में सकलता पाएंगे इस महीने में देवी लक्ष्मी की कृपा से आप भी धन से माला माल बन सकते हैं दन समयनित हर समस्या से चुटकारा मिलेगा और मिरंतर धन आगमन के स्तोत्र खुलेंगे बाद विवाद कोट कचेरी के मामलों में सफलता पाएंगे, फैसले आपके पक्ष में आएंगे, धार्मिक कार्यों में रूची बढ़ेगी बहुत समय से मन में रहे अधूरे सपने इस काल में पूरे हो सकते हैं परिष्टों से सैयोग मिलेगा, कार्य विस्तार या पदोनिती होने के योग बन रहे हैं सामाजिक शेत्र में नाम होगा, कुशलता पूर्वक बड़े व्यक्तियों के अच्छे समन्नों से लाव उठा पाएंगे इस महिने में मा लक्ष मी जी आपके द्वारा पर दस्तक देने वाली है ग्रहों के शुब फलों से धन प्राप्ती धन संचे कर पाएंगे विवा इच्छुक जातुकों का रिष्टा तै होने की संभावना है मन को शांती और सुकून देने वाला ये समय है घर, जमीन, जायदाद, वाहन, आधी का सुख मिलेगा अपनी विरोधियों से बना बै दूर होगा केवल इस महिने में पारिवारिक जीवन को लेकर सयम से चलना होगा वानी पर नियंतरन रखे, घर में कलेश ना होने दे अपने जीवन साती की सेहत का विशेश ख्याल रखे बाकी अत्यंती लावपोन सिती इस महिने में बन रही है अब अगली और छटी भागयवान राशी है करक राशी करक राशी के जातक आने वाले समय में अच्छी खासी उनती कर पाएंगे इस दोरान वरिष्टों से आके काम की सराना होगी नौकरी में पदोनिती के प्रबल योग हैं पद प्रतिष्टा में विधी होगी इस महीने सामनी से चल कर आए अवसरों का पूरा लाब उठाने की कोशिश करें भागय का पूरा साथ मिलेगा आपकी आर्थिक सिती बहुत ही उत्तम रहने वाली है धन प्राप्ती धन संचे के लिए ये महीना अत्यंती शुब फलेदाई साबित होगा जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे सफलता प्राप्त होगी किसी वज़े से रुके असफल कार्य निर्वरोध पूर्ण कर पाएंगे विध्यार्थी जातक अच्छी उपलब्धी प्राप्त कर पाएंगे स्वास्त्य की ग्रिष्टी से भी ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा दामपत्य जीवन में खुशहाली रहेगी घर परिवार से चंतान से सुख मिलेगा उनके साथ आनंगदाई समय रतीत करेंगे ग्रहों की इस शुब सिती के कारण आप अपने शत्रों से छुटकारा पाने में सफल रहेंगे केवल महिलाओं की मित्रता से सतर्कता बरते बाकी आपके लिए हर तरह से शुबता लानी वाला भागयोदे करने वाला ये महीना होगा तो इस महीने में बनने वाले अनेक शुब सैयोगों के कारण इन छे राशी वाले जात्कों की किस्मत में चाल चांद लगने वाले हैं धन की देवी मा लक्ष्मी की कृपा से सुक्सम्रधी एशुर्य संपन्ता प्राप्त होने वाली है कन्या राशी और मक्कर राशी वाले जात्कों को खास सलाहे वाणी पर नियंतरन रखें क्रोध ना करें वाद विवाद से बचें कन्या राशी और मक्कर राशी वाले जात्कों को खास सलाहे वाणी पर नियंतरन रखें क्रोध ना करें वाद विवाद से बचें मील राशी के लिए इस महीने ग्रहों का ये गोचर सामन्य रहने वाला है आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेर जरूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाईएगा कमेंट बॉक्स में जै मालक्षमी जरूर लिखे आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेर जरूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाईएगा कमेंट बॉक्स में जै मालक्षमी जरूर लिखे